हेलो दोस्तों, Let's play Barbie में अभी सुबह का टाइम है, इसीलिए सब अभी तक सो रहे हैं और यहाँ पर पिंकी सो रही है। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। और फिर पिंकी की आँख खुल जाती है और वो उठ जाती है। अरे लगता है सुबह हो गई है, चलो उठ जाती हूँ, आज तो मुझे बहुत ही ज़्यादा काम है। अरे ये तो सुबह के आठ बज रहे हैं। अरे बाप रे, मैं अभी तक सो रही थी, चलो जल्दी से उठती हूँ, आज तो लगता है मुझे कामों में लेट हो जाएगा। और फिर पिंकी जल्दबाजी में दौड़ दौड़ कर जाने लगती है। चलो चलो चलती हूँ। आ, आ, आ। और फिर पिंकी का पैर फिसल जाता है और वो दीवार से टकराकर जमीन पर गिर पड़ती है। हाँ, अरे बाप रे, मुझे बहुत ही जोर से चोट लग गई। हाँ, अरे बाप रे, क्या हुआ? अरे मैं कहाँ हूँ, मैं कौन हूँ, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। यहाँ पर पिंकी के सर में जोरदार चोट लगती है और उसकी याददाश्त चली जाती है। अरे मेरे सर में इतना दर्द क्यों हो रहा है, मैं जमीन पर क्यों गिरी हुई हूँ? अरे बाप रे। ये बोलते हुए पिंकी उठ जाती है। अरे मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा, मैं यहाँ पर कैसे हूँ? अम्मा बाबूजी कहाँ हैं, दिखाई नहीं दे रहे हैं। और ये क्या है? अरे ये तो मंगलसूत्र है, पर मैंने कब इसे पहन लिया, मुझे तो कुछ भी याद नहीं है, अभी तो मेरी शादी भी नहीं हुई है। यहाँ पर पिंकी की याददाश्त पूरी तरीके से चली जाती है और वो अपने पुरानी जिंदगी में चली जाती है। अरे मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, ये मंगलसूत्र, सिंदूर, ये सब क्या है? साड़ी भी मैंने पहन रखा है, मैंने क्या हुलिया बना के रखा है, और ये किसका घर है, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। चलो मैं जाके देखती हूँ मेरे कपड़े कहाँ हैं, मैंने क्या पहन के रखा है। अरे वो तो कबर्ड है ना, जाके देखती हूँ, शायद उसमें मेरे कपड़े हो। पता नहीं मैंने क्या साड़ी वाड़ी लपेट के रखा है। चलो देखती हूँ जाके, शायद मेरे कपड़े इसी के अंदर हो। अम्मा बाबूजी कहाँ हैं आप, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। पहले कपड़े पहन लूँ फिर ढूंढूंगी उन सबको। और यहाँ पर पिंकी अपने कॉलेज के दिनों के कपड़े पहनकर आ जाती है। चलो मेरे कपड़े तो मिल गए हैं, पर ये सब कौन है? इन सबको तो मैं नहीं जानती हूँ, मैंने कभी भी नहीं देखा है। यहाँ पर क्या कर रहे हैं? अरे ये क्या मैं बोल रही हूँ, इन्हीं सबका घर होगा, मेरा थोड़ी ना है ये घर। मुन्नी, सीमा भाभी, अम्मा बाबूजी सब कहाँ हैं? मुझे तो बहुत ही डर लग रहा है यहाँ पर। ये बोलकर पिंकी सोफे पे जाकर रोने लगती है। <laughs> मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। अम्मा बाबूजी, मुझे आपकी बहुत ही याद आ रही है। कहाँ है आप सब, आ जाइए ना मेरे पास। अरे नहीं नहीं, रोने का समय नहीं है, चलो मैं इस घर से भाग जाती हूँ, नहीं तो ये लोग मुझे पकड़ लेंगे। और फिर पिंकी की रोने की आवाज़ सुनकर स्वीटी जग जाती है। अरे कौन रो रहा है इतनी सुबह सुबह, कौन है आखिर? <laughs> अरे मुझे तो कोई अच्छे से सोने भी नहीं देता है। अरे ये तो चाची है, पर वो रो क्यों रही है सुबह सुबह, क्या हुआ उन्हें, जाके देखती हूँ मैं।
क्या हुआ चाची, आप रो क्यों रही हो? और ये क्या आपने पुराने कपड़े क्यों पहने हैं? अरे तुम कौन हो लड़की और क्या बोले जा रही हो? मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कौन हो तुम? और मुझे बताओ मैं यहाँ पर कैसे आई? ये तुम्हारा घर है क्या? और मैं यहाँ पर कैसे आई? कहीं तुम लोगों ने मुझे किडनैप तो नहीं कर लिया है? जल्दी बताओ, नहीं तो मैं तुम सबको छोड़ूंगी नहीं। प्लीज मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो। <laughs> मुझे बहुत ही याद आ रही है अपने अम्मा बाबूजी की। तुम लोगों ने मुझे क्यों किडनैप करके रखा हुआ है? अरे चाची को क्या हुआ, वो ऐसे बात क्यों कर रही हैं? कहीं उनकी याददाश्त तो नहीं चली गई है? जाके मैं चाची को बुला के लाती हूँ जल्दी से। ऐसे क्यों बात कर रही है वो? अरे तुम अब वहां पर क्यों जा रही हो? यहाँ पर आओ जल्दी से। मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया तुमने। चाचू जल्दी उठिए, देखिए ना चाची कैसी बहकी बहकी बातें कर रही हैं, लगता है उनका याददाश्त चला गया। उठिए ना। अरे क्या हुआ स्वीटी बेटा, क्या हुआ?
अरे चाचू चलकर देखिए, चाची बहुत ही रो रही है और वो बोली कि हमने उन्हें किडनैप कर लिया है।
अरे पिंकी जी क्या सुबह सुबह कर रही हैं, चलो चलकर देखता हूँ। और ये मुस्टंडा क्यों इस तरफ आ रहा है? लगता है मुझे किडनैप करने आ रहा है, मेरे हाथ पैर बांध देगा वो। चलो मैं भागती हूँ यहाँ से, चलो चलो भागती हूँ। और अरे पिंकी जी कहाँ कहाँ भाग रही हैं आप? क्या हुआ आपको? और ये किया आपने, क्या हुलिया बना के रखा है बच्चियों की तरह, क्या पहन के रखा है आपने? आपने सारा सामान उतार दिया, मंगलसूत्र भी उतार दिया। मुझे बहुत ही गुस्सा आ रहा है, आखिर क्या कर रही हैं सुबह सुबह? अरे बेहुदा आदमी, तुम मुझसे इस तरह क्यों बात कर रहे हो? चलो हटो मेरे रास्ते से, मुझे जाने दो। मुझे कराटे आते हैं, हाँ दो चार रखूंगी फिर मत कहना। चलो भागो मेरे रास्ते से। अरे पिंकी जी मैं आपका पति हूँ, कैसी बात कर रही हैं? अरे मुझे तो पक्का यकीन हो गया है कि चाची का याददाश्त चला गया है, तभी वो ऐसे बातें कर रही हैं। कहीं उन्हें चोट वोट तो नहीं लग गई है ना सिर में? मुझे तो यही लगता है। अरे तुम अभी भी बेशर्मों की तरह खड़े हुए हो, चलो हटो मेरे रास्ते से, मैं बहुत ही परेशान हो रही हूँ अब। मुझे जाने दो, मुझे अपने अम्मा पापा से मिलना है। क्या पिंकी जी आप तो मेरी बेइज्जती किए जा रही हैं, भला इस तरह कैसे बात कर रही हैं आप अपने पति से? अच्छा अच्छा रुक जाइए, मैं आपके बेटे शाम को लेकर आता हूँ, फिर आपको सब याद आ जाएगा। पता नहीं आप क्या कर रही हैं। अरे क्या मेरा बेटा, अब वो कहाँ से आया? अभी तो मेरी शादी भी नहीं हुई है। हाँ हाँ आप रुक जाइए, मैं अभी मुन्ने को लेकर आता हूँ, आप उसे देखेंगे तो सब याद आ जाएगा। चलो बेटा, तुम्हारी मम्मी को तो मुझ पर यकीन ही नहीं है, तुम्हें देखेंगी तो शायद उन्हें यकीन आ जाए। पता नहीं क्या कह रही हैं वो। ये लीजिए पिंकी जी, आपका बेटा, जल्दी से पकड़िए, देखिए आप कितना प्यार करती हैं इससे। ये लीजिए, इसका मासूम चेहरा देखिए आप। अरे ये कौन है? तो बहुत ही प्यारा बच्चा है। अरे हाँ मुझे कुछ याद आ रहा है, कुछ तो याद आ रहा है। अरे नहीं मुझे पता चल गया, तुम मुझे बहला फुसला रहे हो, मुझे सब पता चल गया। चलो पकड़ो अपने बेटे को, मुझे क्यों चिपका रहे हो?
और फिर पिंकी मुन्ने को सिद्धार्थ के हाथ में दे देती है।
अरे बेटा, मुझे तो लगता है तुम्हारी माँ सुबह सुबह सठिया गई है, मुझे तो पक्का यकीन हो गया है। चलो हम चलते हैं। भाभी होती तो सब ठीक कर देती, पर वो तो काम से गई हुई हैं।
अरे मुझे तो पक्का यकीन हो गया है आपकी चाची की याददाश्त चली गई है। मुझे कुछ करना पड़ेगा, मुझे अक्ल से काम लेना पड़ेगा। रुक जाओ, मैं कुछ करती हूँ।
अरे अब तुम क्या सोचने लगी, प्लीज़ मुझे जाने दो ना, तुम बहुत ही अच्छी हो, प्लीज़ जाने दो ना, मुझे बहुत ही अपने अम्मा बाबूजी की याद आ रही है।
अरे पिंकी तुम मुझसे मत डरो, मैं तुम्हारी दोस्त हूँ ना। और हाँ, इतनी सुबह सुबह गाड़ी नहीं मिलेगी, जब गाड़ी आ जाएगी ना फिर हम साथ में चलेंगे, मैं तुम्हें छोड़ आऊँगी तुम्हारे घर, ठीक है ना? तब तक चलो हम खेलते हैं। तुम मेरे साथ खेलोगी क्या? मेरा नाम स्वीटी है। अरे सच में तुम मेरी दोस्त बनोगी क्या? ठीक है, मैं तुम्हारे साथ खेलूंगी, तुम बहुत ही अच्छी हो स्वीटी, बहुत ही प्यारा नाम है तुम्हारा। चलो हम लंगड़ी लंगड़ी खेलते हैं, मुझे बहुत ही पसंद है ये खेल। <laughs> सच्ची में मुझे भी ये खेल बहुत ही पसंद है। चलो हम चलकर खेलते हैं, आ जाओ मेरे पीछे, मुझे एक जगह पता है, बहुत ही अच्छी जगह है। ये देखो कैसी लगी तुम्हें ये जगह, चलो हम यहीं पर खेलेंगे। अच्छा स्वीटी पहले तुम खेलो, उसके बाद मैं खेलूंगी। वैसे तुम मुझसे जीतोगी नहीं, देख लेना। <laughs> मैं ही जीतूंगी। अरे हाँ हाँ, वो तो बाद में देखेंगे कौन जीतेगा, देख लेना मैं जीतूंगी।
कूद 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 कूद। अरे मेरा पैर तो लाइन पर आ गया।
<laughs> अरे वाह, तुम तो पहले ही बारी में आउट हो गई हो। अरे हाँ, मैं तो आउट हो गई। हाँ तुम आउट हो गई हो, अब ठीक है मैं खेलती हूँ, देखना मैं कितनी अच्छे से खेलूंगी। कूद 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 कुत्ता, कूद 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 कुत्ता। अरे वाह, मैंने एक पॉइंट बना लिया। देखो मैं एक बार और बनाऊंगी फिर मैं जीत जाऊंगी। चलो मैं अपना प्लान अब शुरू करती हूँ। मैं चाची को फिर से गिरा दूंगी, उन्हें सर पर फिर से चोट लगेगी तो उनकी याददाश्त वापस आ जाएगी। कूद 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 कूद। अरे अरे, और यहाँ पर स्वीटी अपना पैर आगे लाकर पिंकी को गिरा देती है।
आ, मेरे सर में बहुत ही जोर से लगी, मुझे बहुत ही दर्द हो रहा है।
ये बोलकर पिंकी बेहोश हो जाती है। मुझे माफ कर दीजिए चाची, मुझे मजबूरी में ऐसा करना पड़ा। अरे चाचू तो बेहोश हो गई हैं, अब उन्हें होश आएगा तो उनकी याददाश्त वापस आ जाएगी। रुक जाओ मैं चाचू को बुलाती हूँ। चाचू चाचू यहाँ पर आइए, देखिए चाची बेहोश हो गई हैं।
अरे स्वीटी, पिंकी जी कैसे गिर गई, इन्हें चोट तो बहुत ही ज्यादा लग गई है, देखो बेहोश हो गई है। पिंकी जी भी ना पता नहीं क्या क्या करते रहती हैं बच्चों जैसी हरकतें। चलिए पिंकी जी आप यहाँ पर सो जाइए, अब ठीक हो जाएंगी एकदम से, आप टेंशन मत लीजिए।
चाचू चाचू अब देखना चाची की याददाश्त वापस आ जाएगी, देख लेना आप। <laughs> और फिर काफ़ी घंटों के बाद पिंकी को होश आ जाता है। आह आह, मेरा सर बहुत ही दर्द कर रहा है। अरे अरे स्वीटी, तुम यहाँ पर क्यों बैठी हुई बेटा? तुम्हें स्कूल नहीं जाना है क्या? बहुत ही लेट हो जाएगा, चलो जल्दी से कपड़े पहन लो। अली वाह, चाची की याददाश्त वापस आ गई, वापस आ गई। देखा चाचू, मैंने कहा था ना, मैं बहुत ही समझदार हूँ। अरे सिद्धार्थ जी, आप सुबह सुबह यहाँ पर क्यों बैठे हुए हैं? और मुन्ना कहाँ है, दिखाई नहीं दे रहा है, मैं यहाँ पर कैसे आई? अरे मैंने क्या कपड़े पहन रखे हैं, ये तो मेरे पुराने कपड़े हैं, मुझे क्या हुआ था मुझे कुछ भी पता नहीं। हाँ पिंकी जी, आपके सर में चोट लगने की वजह से आपकी याददाश्त चली गई थी, लेकिन अब तो सब ठीक हो गया है, आपकी याददाश्त वापस आ गई है, मैं बहुत ही खुश। क्या मेरी याददाश्त चली गई थी? अरे हाँ, मैं सुबह उठी तो दीवार पे टकरा के गिर गई थी, उसके बाद मुझे कुछ भी याद नहीं। चलिए पिंकी, कोई बात नहीं, अंत भला तो सब भला। अरे वाह सिद्धार्थ जी, आप तो बहुत ही समझदारी की बात करने लगे हैं। वैसे मुन्ना कहाँ है? मुन्ना को लाइए ना मेरे पास। दोस्तों, अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.